हेलो दोस्तों, once again welcome to our channel. आज आप देख रहे हैं यहाँ पर लेसन नंबर एट जो सामने दिखाई दे रहा है आपके, तो हम लोग उसको स्टार्ट कर रहे हैं आज। नाम है ALGEBRAIC EXPRESSIONS AND OPERATIONS ON THEM। अब ये जो अलजेब्रा है, देखा जाए तो अभी तो आपका कंबाइंड मैथमेटिक्स है, जिसमें आपको ज्योमेट्री और अलजेब्रा के कुछ टर्म्स, सारी चीज़ें एक साथ सीखनी पड़ती है। लेकिन जब आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में जाओगे तो आपके लिए दो डिविजन्स हो जाएंगे मैथ्स के, जैसे कि अलजेब्रा और ज्योमेट्री। ALGEBRAIC EXPRESSIONS उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आप अलजेब्रा सॉल्व कर रहे हो तो उससे रिलेटेड जितनी भी टर्म्स और जितनी भी आइडेंटिटीज़ है वो आपको याद होनी ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो उन्होंने थोड़ी चीज़ें एग्जाम्पल्स में एक्सप्लेन करके बताई। जैसे कि यहाँ पे टू बॉल्स थे तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं टू बॉल्स, पर्टिकुलर एक क्वांटिटी है, ठीक है। बैट्स कितनी है तो थ्री बैट्स। अब मैं बॉल्स की जगह पे मैं एक्स लिख सकता हूँ, बैट्स की जगह पे मैं वाई कंसीडर करके बोल सकता हूँ, क्योंकि एल्जेब्रिक आइडेंटिटी, ALGEBRAIC EXPRESSIONS है, इसका मतलब हमें अल्फ़ाबेट्स का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि ये अल्फ़ाबेट्स हैं, यहाँ मैंगोज दो थे तो टू एम लिख दीजिए, मैंगोज का एम कंसीडर कर लिया। गुआवा का हम लोगों ने three guavas, that is three G consider कर लीजिए गुआवा का। अल्फ़ाबेट्स यूज़ करके हमेशा हम लोग एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाते हैं। अभी देखिए यहाँ पे जैसे कि उन्होंने बोला है कि in the expression three x, three is the coefficient of the variable x. Coefficient, coefficient मतलब वो नंबर किसी भी एक्सप्रेशन में, मतलब थ्री और एक्स जोड़ के एक एक्सप्रेशन बनता है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, जिसमें से थ्री जो है वो है हमारा कोएफिशिएंट। भूलिएगा नहीं, कोएफिशिएंट मतलब सिर्फ नंबर, उसके साथ की वैल्यू भी हो सकती है। जैसे कि यहाँ माइनस फिफ्टीन टी है तो माइनस फिफ्टीन जो है वेरिएबल टी का कोएफिशिएंट है, ठीक है। और इसे पूरे इसको बोला जाता है एक टर्म, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन के बाद जो भी नंबर आ रहा है हमारा उसे टर्म बोला जाता है। इसमें एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में यहाँ पर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस के अंदर देखिए ये थोड़ा लंबा सा दिया हुआ है, four x square minus two y plus five upon six x z. First term four x square, उसका कोएफिशिएंट फोर। इसी तरीके से यहाँ पे जो ये बॉक्स आपको नज़र आ रहा है इसमें भी हम लोग वेरिएबल और कोएफिशिएंट्स को सेपरेट कर सकते हैं। वेरिएबल्स मैंने जैसे बोला था कि जो भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं उनको हम वेरिएबल्स कंसीडर करते हैं, और कोएफिशिएंट्स मतलब हमारे नंबर्स। तो ये है हमारा टर्म, सॉरी फॉर that, यहाँ पर पहले से ही लेक्चर चल रहा था और किसी का फ़ोन आ गया। तो देखिए यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है इलेवन एम एन, तो हम लोग ने यहाँ पे इलेवन जो है वो कंसीडर कर लिया हमारा कोएफिशिएंट इलेवन, माइनस नाइन यहाँ पर नंबर है, यहाँ पे फाइव अपॉन सिक्स नंबर है, और ए है, इसका मतलब यहाँ पर वन ए है। हम लोग वन कभी लिखते नहीं है, लेकिन हम लोग वन कंसीडर करते हैं कि ऐसा होगा। ओके, अब बात करते हैं ALGEBRAIC EXPRESSIONS। तो बात हो गई कि ALGEBRAIC EXPRESSION क्या होता है कि किसी नंबर के साथ कोई वेरिएबल जुड़ जाता है, वो हो गया उसका ALGEBRAIC EXPRESSION। ये पूरे टर्म को हम ALGEBRAIC EXPRESSION बोल सकते हैं। लेकिन कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि अलग-अलग टर्म्स भी होते हैं, तो दो तरीके होते हैं उसके, एक होता है लाइक टर्म्स और एक होते हैं अनलाइक टर्म्स। लाइक टर्म्स मतलब अगर वेरिएबल x है तो उसी के जैसे नंबर कोई भी हो जाए, नंबर फाइव हो, माइनस टू अपॉन थ्री हो, लेकिन वो वेरिएबल तो सेम ही होना चाहिए। जैसे कि x है तो x ही होना चाहिए, x के साथ अगर x square भी आ गया तो वो अनलाइक टर्म्स में चला जाएगा। तो टू एक्स और टू एक्स स्क्वायर ये दोनों अनलाइक टर्म्स है, क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे एक्स है। सेम टर्म्स होने चाहिए, सेम वेरिएबल होना चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हो कि लाइक टर्म्स मतलब एक जैसे टर्म्स, मतलब जिनकी जो वेरिएबल है वो एक्स है। अब आपको लाइक टर्म्स समझाने के लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल क्या है, हम लोगों ने ऊपर ही देखा है। ऊपर क्या देखा था, मैं लिख सकता हूँ two balls, five balls, twenty balls, ये सारे लाइक टर्म्स है। क्यों? क्योंकि इनकी सबकी क्वांटिटी जो है it is in terms of balls. लेकिन मैं अगर गलती से ये बॉल्स की जगह पर, बॉल्स की जगह पर मैं लिख देता हूँ कि फिफ्टीन बैट्स, तो बॉल्स और बैट्स में डिफरेंस पता चल रहा है, which means they are unlike. तो फाइव बॉल्स और फिफ्टीन बैट्स जो है वो अनलाइक टर्म्स में ही कंसीडर किए जाएँगे। देखा जाए तो ये बॉल और बैट का एग्जाम्पल था। अब हम इसको अगर कंसीडर करते हैं कि वेरिएबल्स में देखना है, तो वेरिएबल्स में कैसे देखा जाएगा? लाइक टर्म्स के लिए सबसे मेन चीज वेरिएबल्स सेम होने चाहिए। एक्स स्क्वायर है, है भाई एक्स स्क्वायर, यहाँ पे वाई भी लिखा हुआ था तो वाई भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक्स स्क्वायर है तो लाइक टर्म हो जाएगा और वाई नहीं है तो, यहाँ पर है वाई तो यहाँ पर भी वाई होना चाहिए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर होना चाहिए। तो दो टर्म्स को हम लोग जब कंपेयर करते हैं तो वो लाइक टर्म है या नहीं, वो उनके वेरिएबल्स से ही पता चलता है, सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल्स से। अब आपने लाइक टर्म्स अनलाइक टर्म्स देख लिया, तो अब हम आ जाते हैं कि ALGEBRAIC EXPRESSION के टाइप्स कौन से कौन से हैं।
यहाँ पर सारे टाइप्स आपको नजर आ रहे हैं। मोनोमियल, जिसके अंदर सिर्फ एक वेरिएबल होता है, मोनोमियल, या फिर वेरिएबल होता भी नहीं है, जैसे कि एक नंबर। सिंगल टर्म वाले नंबर्स को बोला जाता है मोनोमियल। दो टर्म्स वाले नंबर्स को बोला जाता है बाइनोमियल। दो terms, two x minus three y, कोई भी नंबर्स ले सकते हो, दो टर्म्स होने चाहिए। सेवन एक्स माइनस थ्री, दो टर्म्स। ट्राइनोमियल्स, जिसके अंदर तीन टर्म्स होते हैं, A B C, x square minus five x plus six, कोई भी नंबर्स ले सकते हो आप लोग, तीन टर्म्स होने चाहिए, ठीक है, तीनों के बीच में प्लस माइनस का साइन होना चाहिए। पॉलिनोमियल्स, तीन से ज़्यादा टर्म्स वाले नंबर्स, वो चार भी हो सकते हैं, वो पांच भी हो सकते हैं, वो छः भी हो सकते हैं, कितने भी कंसिडर कर लो। लेकिन ये जो ट्राइनोमियल जो है, ये बाइनोमियल्स के आगे जितने भी आपकी टर्म्स आए उन सबको हम लोग पॉलिनोमियल्स ही बोलते हैं। देखा जाए तो एक बहुत बड़ा लेसन है, आगे जाके हाँ आपके नेक्स्ट क्लास के अंदर पॉलिनोमियल्स का। तो पॉलिनोमियल्स जो है हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। अभी मैं इस वीडियो को जो है छोटा ही बनाने वाला हूँ, दस मिनट के अंदर हम लोग इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, classify the following ALGEBRAIC EXPRESSIONS as monomial, binomial, trinomial, polynomial. चलिए, मोनोमियल के लिए एम, बाइनोमियल के लिए बी, ट्राइनोमियल टी और इसके पॉलिनोमियल के लिए पी। सेवन एक्स एक ही टर्म है मोनोमियल, दो टर्म है बाइनोमियल, तीन टर्म है ट्राइनोमियल, चार टर्म है polynomial. A M minus three मतलब ये भी दो टर्म है तो बाइनोमियल, एक ही टर्म है तो मोनोमियल, वापस एक टर्म है मोनोमियल, एक दो तीन, तीन टर्म्स है तो ट्राइनोमियल। इतना सिंपल है दोस्तों। ओके, हम लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें देखी, छोटे छोटे वीडियोस बनाएंगे, आप लोगों को जो है वो देखने में भी इतना ही ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा। बीस मिनट के वीडियोस नहीं होने वाले आज से, छोटे छोटे से ही वीडियोस करेंगे। हर वीडियो में हम लोग एक एक कंसेप्ट जो है वो क्लियर कराते रहेंगे ताकि आप लोगों को कहीं पे किसी भी तरीके का डाउट रहे ही ना। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए thank you, और ज़रूर अपने दोस्तों को इस वीडियो के साथ टैग कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर कर लेना subscribe. Thank you very much.